महाराज की जय। वृंदावन चंद जू की जय। समस्त आचार्य वृंदन की जय। गुरुदेव चरणारविंद की जय। श्री रंगीले बिहारी बिहारी की जय। प्रेमी रसिक जनों, अभी अभी आपने सुगम संगीत मध्य स्वामी जी को पद, तीनमाल जी को पद श्रवण कियो। आओ स्वामी जी महाराज की कृपा से पूर्व प्रसंगवत श्री अष्टादश सिद्धांत सोलहमो पद, लोग तो भूलें भले भूलें, अंतिम पंक्ति को भाव श्रवण कियो है और हु आज जो है पुनः श्रवण करेंगे। महाराज श्री कहे हैं, लोग तो भूलें भले भूलें, तुम जिन भूलो मालाधारी। कहें श्री हरिदास यज्ञ देवता पितरन को श्रद्धा भारी। अंतिम पंक्ति में महाराज ने कह दियो, तृतीय पंक्ति में बतायो, कहें श्याम कहे ते जी मोते विमुख भई, सो कौन जिन दूसरी कर डारी। इन्होंने मोकू छोड़ के दूसरी बात, अल्प बात, अल्प सुख बात, क्षणिक सुख बात को स्वीकार कर लियो। ये कैसे अनभिज्ञ जीव हैं, वो मोते विमुख हैं। ठाकुर कहें हरि विमुख जीव। कल के प्रसंग में आपने सुनो ये हरि विमुख जीवन की कहानी। नाना प्रकार के जो है क्षुद्र उपासनाओं में हरि विमुख जीव हैं। तो कर्म कीचड़ में क्षुद्र उपासना में लगे भये हैं। कहें श्री हरिदास यज्ञ देवता पितरन को श्रद्धा भारी। हरि को छोड़ के और इन क्षुद्र उपासनाओं में जो श्रद्धा है उनके लिए महाराज बोले। स्वामी जी महाराज की।
जाकी यालोक यानी मृत्यु मंडल में और यहाँ के सुखन में आसक्ति है और नाना प्रकार के सकाम कर्म इनमें श्रद्धा है। वेद में कहे भई जो काम्य कर्म हैं, सकाम कर्म हैं, उनको नित्य कर्मन को, उनको सांगोपांग विधि ते लोग जो सकामी लोग हैं, जो क्षुद्र देवताओं के पूजा सेवा में मन को राखे हैं, तो वो जो है उन कर्मन को करवे में, उनको अनुष्ठान करवे में बराबर लगे भय देखे जामे, ग्रस्त में रह के भी। और उनकी बुद्धि रजोगुण में और इन कर्मन में रजोगुण की अधिकता के कारण हमेशा हमेशा मंद रह है। हरि के चरणों में अनन्य अनुराग तो उनको होवे ही ना है, संतन के चरणों में, अनन्य संतन के चरणों में तो बैठे ही ना है। एकमात्र उनके हृदय में अनेकानेक कामनान को, वासनान को, इच्छान को जाल फैलो रहे है कि हमारी इच्छा कैसे पूरी होंगी इन देवता की पूजाते कि इनकी पूजाते नाना प्रकार। हरि की निष्काम भक्ति की तरफ मन न हो गए। ये जो है मन और इंद्रिय के बस में ही रहे। आप अपने घर में ही, घर के कार्य में ही, नाना प्रकार के कार्य में ही जो है आसक्त है कि नित्य प्रति यज्ञ देवता पितरन की पूजा में ही ये हमेशा हमेशा लगे हुए दिखे हैं। विज्ञ लोग इस बात को समझते हैं। ये लोग एकमात्र अर्थ धर्म काम इन्हीं में लीन रहे, इन्हीं के परायण हो जाते हैं। हरि प्राप्ति की गर्ज, हरि प्रसन्नता की गर्ज, रसिकन के संग की गर्ज इनके हृदय में नहीं उपजे। या लिए ये सकल भव है हारी, सकल दुखन को नाश करे वाले हरि उनकी शरण ग्रहण नहीं करे है। हरि स्मृति सर्वव्याधि विनाशनम, हरि को जो स्मरण है सर्व व्याधियों को विनाश करने वाला है, लेकिन वो शरण ग्रहण ये जीव कबू न करे है। ये लीला बिहारी श्री हरि हैं, जिनकी श्रीमद् भागवत जी आज परम पावनी कथा है। बिहारी जी के श्री चरणन में अनन्य अनुराग करना तो दूरी की बात है, ये भगवत स्वरूपन को भी न पकड़े हैं। ये कर्म कांड में और नाना प्रकार के क्षुद्र देवताओं की उपासना में, सकाम कर्म में ही और गृहस्थ के कामन में ही, उनमें ही लगे रहे में हैं। और इनकी परम पावनी कथा वार्ता हरि की वो बातें ये लोग विमुख रहे में हैं, भागवत सुख ते विमुख रहे में हैं। कैसे आश्चर्य की बात है। महापुरुष कहते हैं, आचार्य मान भाव जो स्वर्ग आत्मा है वो बताते हैं कैसे आश्चर्य की बात है। ये लोग कैसे हैं, जैसे कोई भिष्टा भोजी सूकर कुकर आदि जीव जा प्रकार उनको अमृत तुल्य उत्तम पदार्थ और खवाए जाएं तो उनको परित्याग कर देते हैं, क्योंकि वो भिष्टा भोजी हैं। उनको विष्टा पे ही ललचानो हो गए है। वाई भांत ये मनुष्य रसिकन के संग के अभाव में हरि की कथा को छोड़ के और निंदित विषयन की याचना करते हैं, यहां भी और ऊपर भी। ये निंदित विषय, स्वर्गादिक के भोग भी ये निंदित विषय ही माने गए। उन्हीं के विषय में सुनना चाहते हैं, उन्हीं की चर्चा करते हैं और उन्हीं को चाहते हैं। ये अवश्य ही आचार्य मानभाव कहते हैं, विधाता ने इनकी मति हरण कर ली है, विधाता के मारे भये हैं। इनको मंद भाग्य है जो हरि के चरणों में अनन्य भाव नहीं करें। मंद बुद्धि है, मंद भाग्य है। ये बेचारे विषय वासना में फंसे भये दीनहीन लोभी पुरुष और वेद बदित रंग बिरंगे पुष्पन के समान स्वर्गादिक लोकन को ही सर्वस्व समझ लेते हैं, स्वर्गादिक के भोगन को ही सर्वस्व समझ लेते हैं। उन्हीं की उपासना, उन्हीं की भावना करें हैं, उन्हीं की चाहना करें हैं। भावत भा, पावक पानी, हरिराम व्यास जी ने ने कहा है, जिनको अग्नि के द्वारा सिद्ध होवे बारे, अग्नि और जल के द्वारा सिद्ध होवे बारे यज्ञादिक कर्म, उन्हीं को करते करते जीवन को बिता देते हैं।
उन्हीं में मुग्ध रहते हैं और अंत में उनके फलस्वरूप देवलोक, पितृलोक आदि आदि उनको जो कि अल्प सुख के दाता हैं, अंत में और दूसरी ओर भटक जावे के कारण उन्हें यानी हरि के चरणों में मन होना चाहिए था, लेकिन भटक गए दूसरी तरफ। इसलिए स्वामी जी ने कह दिया, कहें श्री हरिदास जग देवता पितरन को, कहें श्री हरिदास श्याम ते, श्याम कहे ते जी मोते विमुख भई, ये जी मोते विमुख हैं जिन दूसरी कर डारी, जिन्होंने दूसरा रास्ता अपना लिया। ये मनुष्य जन्म मिला है मेरी प्राप्ति के लिए, लेकिन इन्होंने अनभिज्ञ जीवों ने संतों के, रसिकों के, अन्य जनों के चरणों में प्रीत न करने के कारण दूसरा रास्ता अपना लिया, बार बार मरने का और बार बार जन्म लेने का। तो संतों के चरणों के सानिध्य के अभाव में इनको इस जीवन में पता ही नहीं लगता है कि हमको करना क्या चाहिए। हरि चरणार बिंदों के विषय में सोच ही नहीं पाता ये जीव, क्योंकि सत्संग के अभाव के कारण ये सोच भी नहीं सकता कि हमको यथार्थ करना क्या चाहिए। ये तो काऊ भाग मिलो सत्संग, ताके सेवत लाग्यो रंग। ध्यान काऊ भागते काऊ कृपाते ये सत्संग लहरी प्राप्त हो जाए, बाकी सेवन से फिर हृदय पटल को, वो प्रिया प्रीतम को, बिहारी बिहारन को वो अनवरत अखंड रंग स्पर्श कर जाता है। बड़े भाग्य हैं प्रेमी रस को आपके, जो कि स्वामी जी महाराज की कृपा वर्षण और इस रस रहस्य को श्रवण कर रहे हैं कर्णपुटों के द्वारा, और हृदय में विराज करते करते और आगे बढ़ रहे हो। आपके धन्य भाग्य हैं स्वामी जी महाराज की। रसिक अनन्य नृपति श्री स्वामी जी महाराज के जो चरण आश्रित जन हैं, चरणों में प्रीति करिए स्वामी जी महाराज के चरणों में, कि उनको तो हमेशा हमेशा ये सोचना चाहिए बराबर कि स्वामी जी की बड़ी कृपा और सबसे बड़ी सर्वोपर कृपा है, और यह वृंदावन के अत्यंत अगम अवसर को पाए के अब हमको काउ तरीके से यज्ञ देवता पितृ इनकी सेवा रूप कर्म कीचड़ में अपने मन को, चित्त को, बुद्धि को काउ तरीके से नहीं फंसाना है। अगर फंसाते हैं तो महान अज्ञता है, महान दुख का कारण है, बिल्कुल भी नहीं फंसाना है। इसलिए महाराज ने स्पष्ट कहा सोलह पद में, कहें श्याम कहे तेजी मोती में उपमई, ये जीव मेरे से विमुख हो जाए।
नित्य निरंतर परम माधुर्य राजरस जो स्वामी जी महाराज या के प्रदाता हैं, सेवन को, उन्हीं के सेवन को अभ्यास करना चाहिए। लाड़ो तुम्हें लड़ाए, जीऊं तो गुण गाए। सहेली को अनुराग भाग कवि कौन गनेरी, प्रेम सहेली के प्रेम को गावत ललना लाल, छिन छिन प्रतिरत विस्तृत करत प्राण प्रतिपाल। अभी अभी पद गायन कियो, नौतन तरल तमाल लाल में लता ललित फल फलियां, दे तसीस बिहारिन दासी करहो नवल नित्र लियां। सहचरी को कितना बड़ा सौभाग्य है, प्रिया प्रीतम पे सहचरी शासन राखे हैं, ऐसो अति माधुर्य देश है। दे तसीस बिहारिन दासी करहो नवल नित्र लिया। दूल्हे दुल्हन अधिक बनी, पूजन चली कल्प तल सुंदर और ठान ठनी। कियो सखिन गठ जोर सबन मिल पाछे धन आगे धन पाछे जो धनी। गावत चली गीत मंगल के सवय सुगर सजनी। रुनुक झुनुक पग धरत धरन पर छवि पावत अवनी। छिरक सुगंध मूल तर पूजो फूलन माल घनी। अंचल जोरी है बर मांगत रहो ये प्रेम सनी। रसिक बिहारिन होन मान छक केल कला कवनी। ओहो महाराज, कैसा माधुर्य राजरस है, श्यामा को आधार राजरस तो कहो। तो याकू छोड़ के या रस रहस्य को या ये सबके लिए जो दुर्लभ है वो तुमको प्राप्त होवे को जा रहे हो है। याकू छोड़ के कर्म कीचड़ में प्रेमी जनों तनक भी नहीं झांकना है, उधर नहीं झांकना है। यही को बराबर अभ्यास श्री हरिदास नाम जाप करते और रस में जितनो समझें, श्रृंखला जी को पाठ, केलमाल जी को पाठ, अष्टाचार्य की वाणी को पाठ, जो रसिकन के पद हैं जो केलमाल जी में जो व्यवस्थित हैं, आचार्यन के उत्सव, उनके दर्शन करो, संतन के दर्शन करो, समाज गायन सुनो और तन ते मन ते धन ते अपने आप को, अपने जीवन को इनके लिए समर्पित करना चाहिए। यही जीवन धन्य है। प्रेमी रसिक जनों, श्री गुरुदेव जी महाराज कह रहे हैं या रस की दुर्लभता के संबंध में कि स्वामी जी महाराज को ये रस कितनो दुर्लभ है। श्री बिहारी दास विहार को लक्ष्मी पत ललचाए। या बिहार के लिए जीव की तो बात छोड़ो, लक्ष्मी पत भगवान विष्णु भी लालायत हैं। देव पितर लिए फिरें यहाँ राम कृष्ण न समान। कैसे वचन है, ऐसे वचन है महाराज, इनको सुन के साधक घबरा जाए। जहां राम कृष्ण भगवान विष्णु इनको भी समावेश नहीं है, ये कैसो देश है विलक्षण है। सोचते सोचते हैरान हो जाएगा कि हम कैसे पहुंच सकें यहाँ में। चिंता मत करो, स्वामी जी महाराज की अनन्य शरणागति है तो समझो ये देश मिल गया, मिल गया, मिल गया। स्वामी जी महाराज चिंता मत करिए, भ्रम मत रखिए। स्वामी जी के श्री चरणों में अनन्य भाव, श्री हरिदास नाम जाप, तो निश्चित ही ये देश प्राप्त होगा। ये देव पितर लीने फिरे, यहाँ राम कृष्ण न समाए। तो देव और पितरों की बात करते हैं, कहें श्रीहरिदास जग देवता पितरन को श्रद्धा भारी, उनमें श्रद्धा रखते हैं। महाराज बोले उनका रास्ता अलग है, लोग तो भूलें भले भूलें, वो भूल रहे हैं, जो भूलने वाले उनको भूलने दो। उनके विषय में महाराज ने ज्यादा नहीं कहा है। परमार्थी कह आवत बुध मेरी, परमार्थी विवेकिन के हित। महाराज कहे हैं, हम कौन के लिए कह रहे हैं? जो शुद्ध परमार्थी हैं, जो विवेकी हैं, उनके लिए कह रहे हैं। लोग तो भूलें भले भूलें, लेकिन तुम जिन भूलो मालाधारी, हे मालाधारी हो, गुरु शरणापन्न हो, वृंदावन जी के अखंड अनुयायी हो, अनन्य अनुयायी हो, स्वामी जी के अनन्य अनुयायी हो, बिहारी जी के अनन्य इष्ट के अनन्य अनुयायी हो, हम तुम्हारे लिए कह रहे हैं, तुम समझो, तुम समझ जाओगे, शायद बहुत लोग और भी समझ जाएंगे। पहले तुम तो समझ लो। ये देव पितर लीने फिरे, तुम देव और पितरों की बात करते हैं, यहाँ राम कृष्ण न समा। ऐसे ऐसे शब्द हमारे नहीं हैं, ये आचार्य प्रवर जिन्होंने अपने श्री गोद में बिहारी बिहारिन को खिलाया, एकमात्र तीन तीन दिन जमुना जी के किनारे जिनको केवल बिहरत लाल बिहारिंदो श्री जमुना जी के तीरे तीरे या पद को गाते गाते तीन तीन छाक तीन तीन दिन बीत जाए। करते कौर गिरे, काऊ ने प्रसाद को टुकड़ा लाए के दियो, हाथ के हाथ में रहे हो, वो गिर पड़ो, ध्यान ही नहीं है, शरीर का अनुसंधान ही नहीं है, वही रूप माधुरी में रस माधुरी में तल्लीन है। ऐसे बिहारी जी महाराज वो कह रहे हैं इस बात को, तुम देव पितर लीने फिरे, या राम कृष्ण न समा। प्रेमी जनों, इसको उल्टा नहीं लेना है। भगवान श्री राम, भगवान श्री कृष्ण संजू, ये भगवत स्वरूपों में दोनों ही अवतार श्रोमणी अवतार हैं। और एते चांस कहा पुंसा कृष्णस्तु भगवान स्वयं। भगवान श्री कृष्ण पूर्ण अवतार हैं और सब अवतार हैं और बिहारी जी महाराज अवतारी हैं। ये सब इनके अंश स्वरूप हैं। बिहारी जी महाराज अंश हैं। अवतारी भरता सुप्रभु नित्य बिहारी एक, और भक्त भाव पूर्ण करें धर अवतार अनेक। खंडन किसी का नहीं है, बात वस्तु की है। भगवान कृष्ण में और अन्य अवतारों में जिस प्रकार से अंतर है, श्रीमद् भागवत जी कह रही हैं एते चांस कहा पुंसः कृष्णस्तु भगवान स्वयं। और तो अंशकला है, भगवान श्री कृष्ण चंद्र पूर्ण हैं। उसी प्रकार यहाँ ये भी समझना है, वो पूर्ण अवतार हैं और ये अवतारी हैं बिहारी जी महाराज और अवतार हैं। तो ये तारतम्यता प्रेम के कारण है। स्वामी जी महाराज की जय। ये दे पितल्ली ने प्रेम राम कृष्ण समान, बिहारी दास बिहार को लक्ष्मी पत ललचान श्री हरिदास। तो ये पद पूर्ण भयो श्री स्वामी जी महाराज के द्वारा कृत सोलह पद। ये अनन्य भाव को जैसे टूटे फूटे शब्दन में या दास के द्वारा दास को माध्यम बनाए के स्वामी जी बिहारी जी महाराज ने, हम तो कुछ जाने ना है, स्वामी जी महाराज जो बुलवाए लें बैठ के हृदय में, वो एक मायक बत मानो। कैसेट स्वरूप तो आप बैठे हुए हैं, वो जाने। प्रेमी रसिक जनों, इनको हृदयंगम करके और स्वामी जी बिहारी जी के श्री चरणों में अनन्य अनुराग श्री हरिदास नाम जाप।